Good morning to all. KP online nursing classes के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। हॉस्पिटल के अंदर यूज होने वाले equipment, जिसके अंदर हर डे दो दो equipments के बारे में बात करते हैं। तो आज का जो टॉपिक पढ़ रहे हैं उसके अंदर जो इंस्ट्रूमेंट यूज हो रहे हैं हॉस्पिटल के अंदर, सबसे पहले अपन बात करेंगे ऑटोक्लेव के बारे में, ठीक है ना। autoclave machine क्या होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो इक्विपमेंट है उसके अंदर उसके बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Oxygen cylinder, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है Oxygen cylinder. इन दोनों के बारे में अपन बात करने वाले हैं आज, तो बने रहिए मेरे साथ में। स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले ऑटोक्लेव। अब क्या होता है ऑटोक्लेव? ऑटोक्लेव जो मशीन है, जैसे आपने देखा होगा कि हॉस्पिटल के अंदर जितने भी इंस्ट्रूमेंट है उस इंस्ट्रूमेंट को स्टेराइल करने के लिए, इंस्ट्रूमेंट को स्टेराइल करने के लिए कि जो बैक्टीरिया है या ऑल पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो डिस्ट्रॉय हो जाए, और उस डिस्ट्रॉय होने के बाद में यदि इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं तो इन्फेक्शन न फैले, तो उसके लिए जितने भी हॉस्पिटल के अंदर जो ऑपरेशन करते हैं या जो सर्जरी की जाती है या कोई स्टिच लगाते हैं या कोई भी प्रोसीजर करते हैं, तो उससे पहले जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसको क्या करते हैं, स्टेराइल करते हैं। तो स्टेराइल करने की एक मशीन है जिसको बोलते हैं ऑटोक्लेव, ठीक है ना। ये autoclave machine है, देखिएगा autoclave machine है, उसके ऊपर बहुत सारे मीटर लगे हुए हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले अपन डेफिनेशन की बात करते हैं कि what is sterilization machine. Sterilization machine क्या है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए दिख रहा है सब लोगों को, हेडिंग डालिए स्टेरिलाइजेशन मशीन। स्टेरिलाइजेशन मशीन की बात करें तो autoclave are also known as a steam sterilize, है ना। ये क्या है, ऑटोक्लेव क्या है, एक स्टीम स्टेरिलाइजर है, यानी ये इससे क्या होता है कि ये भाप बनाती है। autoclave machine क्या है, भाप के साथ में हीट होती है और गर्म होती है, और गर्म होने के साथ में जो इंस्ट्रूमेंट है उसके द्वारा या इंस्ट्रूमेंट के ऊपर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म लगे हुए हैं, पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म लगे हुए हैं, उसको डिस्ट्रॉय करने का काम करता है। Typically use for the health care, health care या industrial application. An autoclave is machine that uses steam under the pressure, है ना। जो स्टीम यूज़ करते हैं, वो प्रेशर के साथ में करते हैं और ये उस करने से क्या होगा, to kill harmful bacteria, virus, fungi and spore on the items that are placed inside a pressure vessels. ठीक है ना। इसका मतलब है कि एक autoclave machine जिसका दूसरा नाम है स्टीम स्टेलाइजर, और ये जो है एक क्या करते हैं, एक प्रेशर के साथ में जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसको क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं, डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं। तो उसके बाद में एक बात करते हैं कि स्टेरिलाइजेशन के साथ साथ में जो केमिकल्स यूज करते हैं जिसको बोलते हैं डिसइंफेक्शन, है ना। स्टेरिलाइजेशन और डिसइंफेक्शन के बीच में क्या डिफरेंस है उसके बारे में बात करते हैं। ये दोनों ही to prevent the growth and development of the micro organism, ठीक है ना। बट उसमें होता क्या है देखिएगा, स्टेरिलाइजेशन, स्टेरिलाइजेशन की डेफिनेशन और डिसइंफेक्शन की डेफिनेशन के बारे में अपन बात करते हैं। सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं स्टेरिलाइजेशन के बारे में। स्टेरिलाइजेशन क्या होता है? It is a process by which a article, surface या medium is made free of all micro organism. यहाँ पे लिखा हुआ है free of all micro organism either a vegetative या स्पोर फॉर्म, ठीक है ना। स्टेरिलाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंदर free of all micro organism, all micro organism के अंदर क्या रहेगा, वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई, पैरासाइट, ठीक है ना। तो ये सब साथ में तो रहेंगे रहेंगे। इसके साथ साथ में जो स्पोर फॉर्म बैक्टीरिया होते हैं, मैंने आपको बताया था कि spore form, spore form bacteria होते हैं, ठीक है ना। स्पोर फॉर्म बैक्टीरिया होते हैं कि जो बैक्टीरिया होते हैं उसके ऊपर क्या है, कवरिंग बना देते हैं, और कवरिंग इतना <clears throat> strong बनाते हैं कि वो किसी भी हीट पर, जैसे अब कितना भी हीट रहेगा वो डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो ये autoclave machine क्या करती है कि जो स्पोर फॉर्म वाले बैक्टीरिया होते हैं इसको भी डिस्ट्रॉय कर देते हैं, और उसके बाद में जितने भी जो इंस्ट्रूमेंट है उसको स्टेराइल करने का काम करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, डेफिनेशन आपको अच्छे से आनी चाहिए। स्टेरिलाइजेशन डेफिनेशन ये है कि it is a process of the free all micro organism, है ना। ऑल माइक्रो ऑर्गेनिज्म से फ्री करता है, उसके साथ साथ में आपको को क्या भी करता है, स्पोर फॉर्म बैक्टीरिया होते हैं, स्पोर फॉर्म बैक्टीरिया होते हैं उसको भी क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं। अब देखिएगा डिसइंफेक्शन, डिसइंफेक्शन की बात करते हैं तो इसके अंदर क्या लिखा है, destruction, destruction of all pathogenic pathogens and organism capable of producing infection but not necessary स्पोर। तो इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको तो डिस्ट्रॉय करेगा, बट ये ज़रूरी नहीं है कि स्पोर फॉर्म वाले बैक्टीरिया है उसको भी डिस्ट्रॉय करे। तो ये इसका अलग से डेफिनेशन है, तो इसको ध्यान रखना है कि स्टेरिलाइजेशन क्या होता है और डिसइंफेक्शन क्या होता है, ठीक है ना। तो डिसइंफेक्शन के अंदर आपको स्पोर फॉर्म बैक्टीरिया बोलना ज़रूरी है, है ना। स्पोर फॉर्म, स्पोर फॉर्म वाले जो बैक्टीरिया होते हैं उसको भी डिस्ट्रॉय करने का काम करता है, वो है स्टेरिलाइजेशन। और स्टेरिलाइजेशन किसके द्वारा होता है? वो autoclave machine के द्वारा होता है, ठीक है। दूसरा नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट एक ये देखिए, देखो इंस्ट्रूमेंट आपको दिख रहा है, ये है ऑटोक्लेव। जब मशीन नहीं होती है, autoclave machine जो लार्ज अमाउंट के अंदर बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट है उसको अंदर रखा जाता है, बट ये आपने देखा होगा कि इमरजेंसी के अंदर ये देखने को मिलेगा, ठीक है ना, जहाँ पे स्टिच लगते हैं ये वो वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। या इसमें क्या होता है कि जैसे इंस्ट्रूमेंट है यूज़ किया और यूज़ करने के बाद में ये क्या है कि इसको इसमें गर्म पानी रहता है, ठीक है ना, तो गर्म पानी रहता है, इंस्ट्रूमेंट को यूज़ किया और उसके बाद में इसको गर्म पानी के अंदर डाल दिया, ठीक है ना। तो ये भी अपने स्टेरिलाइजर, स्टेरिलाइजर मशीन है, तो ये अपने हॉस्पिटल के अंदर मिलती है, जिसमें कुछ जो इमरजेंसी इंस्ट्रूमेंट है बार बार यूज लिए जाते हैं उसको उस गर्म पानी के अंदर रखते हैं और यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए। दूसरा है autoclave machine के अंदर आपने देखा होगा कि जो सबसे पहले जो मशीन देखी है उसके अंदर ये क्या है, ड्रम रखते हैं। ये क्या है, drum, drum of for autoclave, ठीक है, autoclave instrument. तो autoclave instrument होते हैं जैसे ऑटोक्लेव करना होता है, तो इसके अंदर क्या है, जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं उस इंस्ट्रूमेंट को इसके अंदर रखते हैं और ड्रम को पैक करके बाद में जो autoclave machine थी ऊपर बताई थी उसके अंदर रख करके ऑटोक्लेव किया जाता है, ठीक है ना। आपने यहाँ पर देखा होगा कि ये जो सेद दिख रहे हैं तो इससे जो स्टीम जो ऑटोक्लेव में बनेगी उससे क्या है, इसके अंदर जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिएगा, सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो ऑटोक्लेव करते हैं तो उसके अंदर क्या करते हैं कि प्रेशर कितना होना चाहिए, sterilization with steam under pressure. तो इसके लिए देखिएगा सबसे इम्पोर्टेंट है requirement of the temperature and pressure. तो time required at 121 degree Celsius, देखिएगा कितना डिग्री सेल्सियस उसमें टेम्परेचर है, 121 डिग्री सेल्सियस, और वो भी कितना टाइम तक रखना है, 15 टू 20 मिनट, 15 टू 20 मिनट तक रखना है। और उसके बाद में जो इसका प्रेशर होगा कितना रहना चाहिए, 15 IBS।
I B S. तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है, आपके एग्जाम के अंदर आने वाला है कि autoclave machine होती है उसके अंदर कितना प्रेशर होता है और कितना टेम्परेचर होता है और कितने टाइम तक उसके इंस्ट्रूमेंट है उसको अंदर रखते हैं। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है वी वी आई. आपको हर एग्जाम के अंदर यदि पूछता है तो यही पूछेगा, ठीक है। उसके बाद में इसके कौन-कौन से एडवांटेज है, कुछ डिसएडवांटेज भी है, वो रहेंगे, ठीक है। दूसरा है autoclave machine के पार्ट, ठीक है ना, auto part of the autoclave machine. तो पार्ट के अंदर ये कौन को क्या क्या लगे हुए हैं, प्रे, प्रेशर गेज लगे हुए, गेज लगे हुए रहते हैं, ठीक है। ये वाला है प्रेशर गेज। उसके बाद में सेफ्टी वाल लगा हुआ रहता है, ऑटोक्लेव लीड है ये, और उसके बाद में ये जो autoclave machine है वो वो स्टेराइल इंस्ट्रूमेंट हो जाते हैं तो उसको हैंडल करने के लिए ही है या उसको बंद करने के लिए यूज में लिया जाता है, ठीक है। तो और उसके बाद में ये वाला क्या है, ऑटोक्लेव बॉडी है, स्टीम रिलीज वाल्व। देखो यहाँ पे दो वाल्व लगे हैं, एक तो है स्टीम रिलीज वाल्व है और एक है वैक्यूम रिलीज वाल्व है, ठीक है। और ये वाला है आउटर स्टैंड है जिसके ऊपर ऑटोक्लेव रहता है, ठीक है। ऑटोक्लेव के अंदर होता क्या है, साधारणतः क्या होता है कि नीचे जो एक इलेक्ट्रिक रॉड लगी होती है उसके अंदर पानी भरते हैं और उसके ऊपर एक जाली लगी हुई होती है और उस जाली के अंदर क्या करते हैं, जाली से ऊपर है ये ऑटोक्लेव, उसके अंदर के अंदर क्या लगा देते हैं, ये ड्रम रख देते हैं और फिर बाद में करंट को स्टार्ट करते हैं और उसके बाद में ये जो टेम्परेचर और प्रेशर है उसके ऊपर 15 से 20 मिनट तक रखते हैं और उसके बाद में इंस्ट्रूमेंट को बाहर निकाल देते हैं। ये है अपने autoclave machine, ठीक है। तो देख लीजिए, आइडेंटिफाई करना है आपको, वाइवा के अंदर भी पूछ सकते हैं कि autoclave machine का प्रेशर और टेम्परेचर और कितना टाइम ड्यूरेशन के लिए रखते हैं, ठीक है। तो मोस्टली जो ऑपरेशन थिएटर होते हैं उसके अंदर ये सब रहते हैं, जिसमें बार-बार सर्जरियाँ होती रहती हैं, तो इंस्ट्रूमेंट को स्टेरिलाइज करने के लिए autoclave machine use किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट दूसरे नंबर का जो इंस्ट्रूमेंट है वो है oxygen cylinder. बहुत इंपॉर्टेंट है oxygen cylinder. देखने में तो ऐसा लगता है कि ऑक्सीजन देने में, ऑक्सीजन देने के लिए दिया जाता है, बट एक नर्स को, एक हेल्थ केयर वर्कर को या किसी भी मेडिकल जो सेक्टर के अंदर काम करने वाले लोग हैं उनको oxygen cylinder के बारे में प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि इमरजेंसी के अंदर कोई पेशेंट आया, पेशेंट को ब्रीथिंग प्रॉब्लम है और आप किसी के भरोसे रह जाओगे नहीं oxygen cylinder खोलना नहीं आता है या कैसे खोलते हैं, तो उसके बारे में आपको नॉलेज, प्रॉपर रूप से नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये है oxygen cylinder. Oxygen cylinder के अंदर देखो ये Oxygen cylinder का है जो ट्रॉली है, ठीक है ना, या Oxygen cylinder स्टैंड है ना, ट्रॉली भी बोल सकते हैं और या स्टैंड भी बोल सकते हैं। तो इस स्टैंड के अंदर क्या है कि Oxygen cylinder रहता है, ठीक है। आपने देखा होगा कि यहाँ पे ये Oxygen cylinder है। दूसरा है कि यहाँ पे ये फ्लोमीटर या लगा हुआ होता है और उस फ्लोमीटर के पास में यहाँ पे जो पाइप लगा हुआ है ये Oxygen cylinder, ठीक है ना, Oxygen cylinder से पेशेंट को लगाया जाता है, ठीक है। तो ये पेशेंट को लगाया जाता है। यहाँ पे ये वाल्व है, उसको कम या तेज़ किया जाता है और यहाँ पे एक मीटर लगाया हुआ होता है कि कितना एमएल पर मिनट के अकॉर्डिंग जाता है, उसके बारे में बात करते हैं। मोस्टली Oxygen cylinder के बारे में मैंने आपको ऑक्सीजन थेरेपी पढ़ाया था, उसके अंदर ऑक्सीजन कितना देते हैं, कैसे देते हैं, कौन कौन से रूट है और क्या उसका बेनिफिट है, यदि ज़्यादा दोगे तो क्या होगा, कम ऑक्सीजन जाएगी तो क्या होगा, सारा डिटेल ऑक्सीजन थेरेपी के अंदर प्रीवियस क्लास के अंदर जो वीडियो आया था उसके अंदर आपको बताया गया है, तो वहाँ से आप भी आप नॉलेज ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, Oxygen cylinder देखा, उसके बाद में होटल डायरो cylinder के पास यहाँ जो है ऑक्सीजन जो आउटपुट हो रही है, ठीक है। देखिएगा यहाँ पे ऑक्सीजन आउटपुट है ना, यहाँ पे Oxygen cylinder लगता है और cylinder से ये है ऑक्सीजन फ्लोमीटर। तो फ्लोमीटर के अंदर ये यहाँ पे रीडिंग होती है कि कितने पे लगाया हुआ है, ठीक है, या पेशेंट को कितना ऑक्सीजन देना है। जैसे डॉक्टर मोस्टली बोलते हैं two to four M L पर मिनट के हिसाब से ऑक्सीजन लगाना है, तो ठीक है। Oxygen cylinder को वहाँ से स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद में ये फ्लोमीटर है, इसके अंदर क्या होता है, ये मीटर लगा हुआ रहता है, ठीक है। दूसरा ये यहाँ पे भी एक पारा लगा हुआ रहता है और जैसे आप देखते हो यहाँ पे two four six eight ten twelve fifteen ऐसे मार्किंग किया हुआ होता है, ठीक है। और उसके बाद में जो ये है अपने ऑक्सीजन पाइप लगा हुआ रहता है और यहाँ से क्या है Oxygen cylinder को क्या करते हैं, लगाते हैं। तो cylinder लगाया, लगाने के बाद में इसको जो प्रेशर रिलीज़ किया और प्रेशर रिलीज़ किया तो यहाँ पे प्रेशर कितना है और उसके बाद में कितने पे देना है या यहाँ पे आपको दिखाई देगा। और उसके बाद में यहाँ पे देखिएगा कि इस इसके अंदर पानी भरा रहता है, ठीक है ना। ये क्या है, ह्यूमिडिफाइंग बोतल होती है जिसके अंदर क्या है कि जैसे ऑक्सीजन देते हैं तो ड्राई ऑक्सीजन जाएगी तो जो नोज है तो वो उसको क्या करेगा, ड्राई कर देगा। तो यहाँ से ह्यूमिडिफाइंग जो बोतल होती है जिसके अंदर पानी रहता है और इसे पानी से होते हुए ऑक्सीजन जाएगी तो नमी युक्त ऑक्सीजन जाएगी ताकि पेशेंट को कोई दिक्कत न हो, ठीक है ना। तो ये इसमें पानी भी एक लेवल लगा हुआ था है, उस लेवल तक भरा हुआ होना चाहिए और उसके बाद में इसको यहाँ से ये, यहाँ से ये खुलता है, ठीक है ना। तो खुला खोल करके वापस पानी भी भर सकते हैं। तो ये था आपका ऑक्सीजन फ्लोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन मास्क। देखिएगा ये ऑक्सीजन मास्क के cylinder से डायरेक्ट जोड़ते हैं और ये पेशेंट के जो फेस है वहाँ पे लगाते हैं। और दूसरा बहुत वेरियस टाइप के जो ऑक्सीजन जो देने का प्रोसीजर होता है, जैसे ये तो मास्क हो गया, दूसरा है नेजल प्रोंग होता है जो डायरेक्ट नोज के अंदर लगाया जाता है। तो ये है आपका ऑक्सीजन मास्क, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखिएगा कि Oxygen cylinder, क्वेश्चन ये आता है कि Oxygen cylinder होता है उसका जो कलर है वो कैसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ऑक्सीजन या गैस, मतलब कौन सी गैस है। दूसरा है कि ये शोल्डर और बॉडी, जैसे आपने देखा होगा कि Oxygen cylinder है, ठीक है, तो ये Oxygen cylinder है और उस cylinder के अंदर जो ये तो ये वाला पार्ट हो गया वो हो गया बॉडी पार्ट, और ये ऊपर वाला पार्ट क्या हो गया, शोल्डर वाला पार्ट हो गया, ठीक है। देखते हैं पहले Oxygen cylinder के बारे में, शोल्डर पार्ट कौन सा है और बॉडी पार्ट कौन सा है। देखिएगा ये जो Oxygen cylinder है उस cylinder के अंदर जो ये ब्लैक ब्लैक दिख रहा है वो क्या है, बॉडी, ब्लैक है बॉडी, ब्लैक क्या है, बॉडी। और उसके बाद में जो वाइट वाला पार्ट दिख रहा है, जो वाइट क्या है, W H I T, white क्या है, वो है shoulder, S S O U L D R, ठीक है। तो इस Oxygen cylinder है उसका कलर किस टाइप का है, देखो ब्लैक बॉडी है, Oxygen cylinder का कलर क्या होगा, ब्लैक बॉडी एंड इसको शोल्डर वाइट बोल सकते हो, या ऐसे भी बोल सकते हैं कि ब्लैक बॉडी, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं ब्लैक बॉडी, बॉडी कैसी है, Oxygen cylinder की बॉडी कैसी है, ब्लैक है। और टॉप है, वो टॉप ये ऊपर वाला पार्ट है तो टॉप वाइट है। तो ये है Oxygen cylinder का कलर। हमेशा ध्यान रखना है, आपके एग्जामिनर यही पूछेगा कि Oxygen cylinder का कलर बताइए, तो आपको यही बताना है कि ब्लैक बॉडी है और टॉप क्या है, वाइट है। तो दिख रहा है क्वेश्चन के इस इमेज के अंदर भी आपको दिख रहा है कि बॉडी कैसी है, ब्लैक है, और जो टॉप पार्ट है, ऊपर वाला पार्ट है वो क्या है, वाइट है। तो उसी हिसाब से मोस्टली जो हॉस्पिटल के अंदर यूज होने वाले जो गैस cylinder है, तो ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन सबसे पहले जिसका वाइट शोल्डर है और ब्लैक बॉडी है। दूसरा आपको याद रखना है नाइट्रस ऑक्साइड, ये भी हॉस्पिटल के अंदर यूज होती है। तो नाइट्रस ऑक्साइड का जो कलर होता है वो ब्लू कलर होता है, टॉप भी ब्लू होता है और बॉडी भी ब्लू देखने को मिलेंगी। उसके बाद में नेक्स्ट तीसरा जो आपका हॉस्पिटल के अंदर जो सिलेंडर होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड का होगा, जिसके अंदर कैसा कलर होगा, ग्रे कलर, सी जी। याद रखना सी जी, सी का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और जी का मतलब ग्रे, ठीक है ना। तो आपको कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड है उसका कलर कैसा होता है, सी जी, सी का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और जी का मतलब ग्रे, ठीक है। दूसरा आपको याद रखना है नाइट, नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का black, N B, N B, तो यही आपको याद रखना है। मोस्टली जो Oxygen cylinder है उसके कलर कौन कौन से, सॉरी गैस सिलेंडर है तो कौन कौन से आपको याद रखना है। फर्स्ट ऑक्सीजन वाला सिलेंडर, नाइट्रस ऑक्साइड का, और उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड का और नाइट्रोजन का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। दूसरा है Oxygen cylinder, देखिएगा पेशेंट को कैसे लगाया जा रहा है ये देख लीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो फिट कर देते हैं और ऑक्सीजन ये लगा हुआ है, पेशेंट आराम से ऑक्सीजन ले रहा है। तो आज जो अपने जो इम्पोर्टेंट टॉपिक जो इंस्ट्रूमेंट पढ़े हैं, जिसके अंदर सबसे पहले अपन पढ़े हैं autoclave machine, ठीक है, और उसके बाद में अपने पढ़े हैं Oxygen cylinder के बारे में। तो I have hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, सारा वीडियो समझ में आ गया होगा। यदि आपको वीडियो समझ में आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।